DDS Academy, the most trusted institute in Nagpur for JEE NEET.
इतवारी रेल्वे स्टेशन की पटरियों पर पैसेंजर ट्रेन और लंबी एक्सप्रेस गाड़ियां दौड़ती है। रेलवे से संबंधित कई घटना यहां सामने आती है। इस दौरान इतवारी रेल्वे स्टेशन के पास एक घटना ऐसी हुई थी कि टाटा नगर इतवारी ट्रेन के डब्बे पटरी से नीचे उतर गए थे। इस हादसे में दो व्यक्तियों की मौत हुई थी। ऐसी दुर्घटनाओं से निपटने के लिए दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे इतवारी विभाग, एनडीआरएफ और अन्य आपदा व्यवस्थापन दल ने संयुक्त अभ्यास किया।
ये मॉकड्रिल हर वर्ष किया जाता है। इस मॉकड्रिल के माध्यम से किसी बड़ी दुर्घटना की स्थिति में विभिन्न टीमों के साथ सतर्कता और प्रतिक्रिया समय का अभ्यास किया जाता है। इसलिए ये अभ्यास आज सब यार्ड में किया गया। जलते डिब्बे में फंसे यात्रियों के लिए नकली दुर्घटना परिदृश्य बनाया गया था। ट्रेन क्रमांक अठारह दस नौ टाटा नगर इतवारी एक्सप्रेस ट्रेन का एक डिब्बा पटरी से उतर गया और दूसरे डिब्बे में आग लग गई, जिससे यात्री जलते डिब्बे में फंसे होने की स्थिति निर्माण की गई। आज सुबह 10 बजे मॉकड्रिल की शुरुआत की गई और क्षेत्रीय कर्मचारियों ने तत्काल इतवारी विभाग के आपातकालीन नियंत्रण को सूचित किया। नियंत्रण कार्यालय ने तत्काल कार्रवाई की और एनडीआरएफ, एंबुलेंस, अग्निशमन दल और दुर्घटना प्रतिबंधक ट्रेन, रेलवे वैद्यकीय सहायता वैन, रेलवे के नागरिक संरक्षण कर्मचारी प्रथम प्रतिसाद देने वाले थे। अग्निशमन यंत्र के इस्तेमाल से फंसे यात्रियों को बाहर निकाला गया। उसके बाद सवा दस बजे अग्निशमन दल पहुंचा, साथ ही एनडीआरएफ की टीम भी पहुंची, जिसके बाद उन्होंने बड़ा बचाव कार्य शुरू किया। तत्काल कोच के शीशे काट दिए गए और यात्रियों को बचाने के लिए एनडीआरएफ के जवानों ने कोच में प्रवेश किया। फायर ब्रिगेड द्वारा एक फायर हाइड्रेंट का उपयोग किया गया और एक रेलवे एम्बुलेंस भी पहुंची और घायल यात्रियों को तत्काल चिकित्सा सहायता प्रदान की गई। यात्रियों को निकालने में रेलवे आरपीएफ ने भी एनडीआरएफ की मदद की। दमकल कर्मियों ने कोच में घुसकर आग को पूरी तरह से बुझा दिया और सभी यात्रियों को सुरक्षित निकाल लिया गया। घायलों को प्राथमिक उपचार दिया गया है और रेलवे के डॉक्टरों द्वारा उनकी स्थिति की जांच की गई। सिस्टम में सभी संबंधितों की प्रतिक्रिया अच्छी और त्वरित थी और पूरी स्थिति को महज एक घंटे के भीतर ही नियंत्रण में ला लिया गया। इतवारी की दुर्घटनाग्रस्त ट्रेन की रिकवरी कर वापस ट्रेन को पटरी पर लाया गया। यह अभ्यास विभिन्न आपदा प्रतिक्रिया एजेंसियों के साथ रेलवे के संयुक्त संचालन की सुविधा प्रदान करते हैं और काफी हद तक वास्तविक समय सहायता प्रदान करते हैं। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे इतवारी विभाग का उद्देश्य दुर्घटना पूरी तरह से शून्य करना है। ऐसी कोई भी अनुचित घटना ना हो, इसकी पूर्व तैयारी और तत्परता के लिए इस प्रकार की मॉकड्रिल संयुक्त रूप से जारी रहेगी। INBCN NEWS के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ माहिन पठान की रिपोर्ट।
Enroll now. For more details, call.